आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन हमसे यहाँ पे Bulliform सेल्स के बारे में पूछ रहा है कि ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। ये बेसिकली पाए जाते हैं फैमिली पोएसी के अंदर, ठीक है, पोएसी के अंदर पाए जाते हैं और मोनोकॉट्स के अंदर पाए जाते हैं। इतनी बात क्लियर है। कई बार क्वेश्चन में यहाँ पे मोनोकॉट डाइकॉट भी दे दिया जाता है, तो मोनोकॉट्स में और पोएसी में पाए जाते हैं स्पेसिफिकली अगर फैमिली की बात हो तो। देन अब बात करते हैं कि ये जो Bulliform सेल्स होते हैं ये किस तरह के सेल्स होते हैं, क्या-क्या चीज़ें ये परफॉर्म करते हैं, सारी चीज़ें इसके बारे में बात करते हैं। तो बेसिकली Bulliform सेल्स को मैं एक और नाम से जानती हूँ, मोटर सेल्स, ठीक है, मोटर सेल्स भी हम इनको बोलते हैं, Bulliform सेल्स, मोटर सेल्स। ये होते क्या हैं बेसिकली, ये लार्ज बबल जैसी शेप के, तो मैं लिख सकती हूँ बबल शेप्ड एपिडर्मल सेल्स होते हैं, एपिडर्मल सेल्स होते हैं जो कि ग्रुप्स में मिलते हैं। मतलब काफी सारे जो मोनोकॉट्स होते हैं, इन मोनोकॉट्स के जब मैं लीव्स की बात करती हूँ तो लीव्स के अपर सरफेस पर, अपर सरफेस पर ये पाए जाते हैं। तो अब ये जो सेल्स होते हैं ये अपर सरफेस पे पाए जाते हैं लीफ के, और इसीलिए ये क्या जनरली ये कहाँ पे होते हैं, जो लीफ का मिड वेन पोर्शन होता है, मिड वेन पोर्शन उसके पास पाए जाते हैं, ठीक है, उसके बिल्कुल पास ही पाए जाते हैं। और बड़े-बड़े एम्प्टी स्पेसेस होते हैं और बेसिकली ये दिखने में कलरलेस होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कलरलेस होते हैं, ठीक है। तो इतनी बात हमारी क्लियर है, हमने बात कर ली है लार्ज होते हैं, बबल शेप के होते हैं, एपिडर्मल सेल्स होते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, फंक्शन इनके की जब मैं बात करती हूँ तो ये हेल्प करते हैं किस चीज में, डेवलपिंग लीव्स की अनफोल्डिंग में। आपने देखा है कि जब भी कोई एक नया पत्ता आ रहा होता है किसी भी प्लांट में, हम सबने देखा है कि वो सॉफ्ट सॉफ्ट प्यारे प्यारे छोटे छोटे पत्ते आ रहे होते हैं, तो वो पहले कुछ मुड़े होते हैं, देन वो थोड़े से ऐसे होते हैं, देन जाके वो पूरे सीधे होते हैं, है ना। तो उन लीफ की unfolding, unfolding of new leaves ये कह सकती हूँ मैं, या फिर अनफोल्डिंग ऑफ डेवलपिंग लीव्स। ये कौन करते हैं? हमारे Bulliform सेल्स करते हैं। अब ये जो हमारे मैच्योर लीफ की रोलिंग अनरोलिंग होती है उसके अंदर भी ये इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। जो ऑल्टरनेटिंग वेट और ड्राई पीरियड होते हैं उनके रिस्पेक्ट में ये लीफ को रोल और अनरोल करता है, ठीक है। और अब ये प्रेजेंट कहाँ पे होते हैं, क्वेश्चन आ जाता है ये। और पहली बात, ये हाईली वैक्यूलेट भी होते हैं। एक चीज हम ये भी बोल सकते हैं कि ये हाईली वैक्यूलेट होते हैं, बहुत सारे वैक्यूल्स होते हैं इनके पास और उन वैक्यूल्स में ये वाटर स्टोर करते हैं, ठीक है, दे स्टोर वाटर। और क्या चीजें हैं, मोटर सेल हम इनको क्यों बोलते हैं, क्योंकि टर्गर चेंजेस जो होते हैं Bulliform सेल्स में वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं उन अनरोलिंग रोलिंग जो करा रहे थे लीव्स की। तो इस तरह के फंक्शन की वजह से हम इन्हें मोटर सेल्स बोलते हैं, टर्गर चेंजेस करते हैं इस वजह से। तो अब ये पाए कहाँ जाते हैं, एपिडर्मल सेल्स हैं, तो ये पाए जाते हैं हमारे एपिडर्मिस पर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो bundle sheath, mesophyll, vascular bundles, ये तीनों गलत हो जाएंगे, सही आंसर हमारा ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।